तुम्हारा School है, कोई Mall या फिर सिनेमा हॉल नहीं कि तुम कुछ भी पहन कर आ जाओगे और यहाँ पर लोग कुछ भी नहीं कहेंगे। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिरकार ये बातें किसने कही है, तो ये बातें और कौन कह सकता है, bihar शिक्षा विभाग के एसीएस kk Pathak ने कही है। kk Pathak ने स्कूल के बच्चों को ये साफ निर्देश दे दिया है कि आपको स्कूल ड्रेस में ही स्कूल आना होगा। ये कोई सिनेमा हॉल या फिर Mall नहीं है कि आप कुछ भी पहनकर स्कूल में आ जाएंगे। अगर ऐसे बच्चे स्कूल में अपने यूनिफॉर्म में नहीं आते हैं नज़र, तो उन पर बड़े एक्शन भी लिए जा सकते हैं। पाठक bihar की शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के लिए खुद स्कूलों का दौरा कर रहे हैं। राज्य भर के स्कूलों में पहुंचकर उपस्थिति, पढ़ाई, लैब, शौचालय और सुविधाओं का जायजा ले रहे हैं। इस क्रम में सिर्फ टीचर ही नहीं बल्कि स्टूडेंट को भी वो डिसिप्लिन सिखाते हुए नजर आ रहे हैं। सहरसा पहुंचे kk Pathak ने जिले के मनोहर हाई स्कूल के निरीक्षण के दौरान ड्रेस पे नहीं आने पर छात्रों की क्लास लगा दी। उन्होंने स्कूल ड्रेस पहनकर नहीं आने वाले बच्चों के नाम काटने का अधिकार दे दिया है। मनोहर हाई स्कूल के क्लास में पहुंचे kk Pathak ने इस बात पर आश्चर्य और आपत्ति जताई कि स्टूडेंट स्कूल ड्रेस में नजर नहीं आए हैं। सबसे पहले उन्होंने बच्चों से पूछा कि आप लोग आर्ट पहले स्कूली बच्चों से पूछा कि आप लोग आर्ट्स में हैं या फिर साइंस में। बच्चों ने कहा है कि ड्रेस में क्यों नहीं आए, तो बच्चे खामोश हो गए। इस दौरान मौजूदा प्रिंसिपल ने कहा कि कई बार कहने पर भी बच्चे स्कूल ड्रेस पहनकर नहीं आते हैं। kk Pathak ने इस बात पर आश्चर्य जताया। उसके बाद वो खुद छात्रों को समझाने लगे, कहा कि आप लोग ड्रेस में आइए, ये School है, ड्रेस में नहीं आएंगे तो ना ही परीक्षा में बैठने दिया जाएगा, ना क्लास में आपको आने की इजाज़त मिलेगी। kk Pathak आगे कहते हैं कि ये आपकी लास्ट वार्निंग है और बोल कर कहते हैं प्रिंसिपल साहब को कि आप नाम काटना शुरू कर दीजिए। ये कोई बाजार या फिर Mall नहीं है कि बच्चे कुछ भी पहन कर आ जाएं। बारहवीं तक हर हाल में ड्रेस में आना होगा। जब डिग्री कॉलेज में जाएंगे तो जो मन है वहाँ पहनिएगा। यहाँ तो कोई ड्रेस में नहीं है, कुछ लोग तो बनियान में आ गए हैं, कोई बटन खोल कर आया है, कोई हीरो बन के आ रहा है। ये क्या हाल है स्कूल का, जरा देख लीजिए। जहां एक तरफ kk Pathak ने इससे पहले भी राज्य भर के स्कूलों में सख्ती बरतते हुए पाँच लाख से ज्यादा छात्र छात्राओं के नाम काट चुके हैं। उन्होंने आदेश दिया था कि जो बच्चे रेगुलर स्कूल में नहीं आ रहे हैं, ऐसे बच्चों के जो नाम हैं उन्हें काट देने चाहिए, जिसमें पाँच लाख से अधिक स्टूडेंट के नाम जो हैं वो कट हो गए हैं। वहीं kk Pathak और बीते दिन फिर से स्कूल के निरीक्षण करने पहुंचते हैं और बच्चों के जो ड्रेस है उसको देखकर K K Pathak थोड़े शॉक्ड हो जाते हैं और कहते हैं कि आप लोग स्कूल या में आए हैं, आप लोग Mall या बाजार में नहीं जा रहे हैं जो आप इस तरीके के कपड़े पहनकर घूम रहे हैं। साथ ही साथ K K Pathak ने स्कूल के प्रिंसिपल को भी साफ आदेश दे दिया कि अगर ये बच्चे स्कूल ड्रेस में नहीं आते हैं तो ऐसे बच्चों का आप नाम जो है वो जल्द से जल्द काट दीजिए। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे News4Nation।